दोस्तों 21 जुलाई को साल की सबसे बड़ी पूर्निमा अशाड पूर्निमा पर धन में अपार वृद्धी का योग बन रहा है और दोस्तों इस दोरान किये गए शुब कारियों से जीवन में सुख समृद्धी आती है ऐसा कहा जाता है कि तुलसी माता में कई देवी देवताओं का वास होता है अशाड पूर्निमा के दिन तुलसी माता की पूजा की जाय तो व्यक्ति की सभी आर्थिक, मानसिक और घरेलू समस्याओं का निदान हो जाता है दोस्तों इस बार अशाड पूर्निमा रविवार के दिन है और पूर्निमा का दिन मा लक्ष्मी को समर्पित होता है रविवारी पूर्णिमा के दिन विश्नु भगवान के साथ मालक्ष्मी की पूजा भी करते हैं क्योंकि इस दिन की गई पूजा काई गुना का फल मिलता है इसलिए इस दिन तुलसी माता से जुड़ा यह अच्चूक उपाए आपकी हर परेशानी का हल कर देगा चाहे वो धन को लेकर हो या सेहत या संतान की प्राप्ती को लेकर हो इसलिए दोस्तों वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट में जैश्री हरी विश्नु जैमाल लक्ष्मी लिखना ना भूले दोस्तों इस दिन पूजा, व्रत, दान, आदी धार्मिक कार्य करने वालों पर लक्ष्मी नारायन की कृपा बरसेगी दोस्तों अशाड मास की पूल्निमा को गुरू पूल्निमा कहते हैं इस दिन दान पुन्य का विशेश महत्व होता है गुरू पूल्निमा को व्यास पूल्निमा और वेद पूल्निमा के नाम से भी जाना जाता है ये त्योहार गुरू और शिशे के पवित्र संबंध का प्रतिविंभ होता है इस साल गुरू पूल्निमा के दिन रहों का दुरलब संयोग बन रहा है आज की इस वीडियो में हम आपको सरल और प्रभावशाली उपाय बताने वाले हैं दोस्तों जो भी व्यक्ति 21 जुलाई 2024 अशार पूर्णीमा के दिन तुलसी में ये गुप्त चीज बांध देता है तो दोस्तों उसके पास इतना धन आता है कि उसकी पीडी दरपीडी कोई भी गरीब नहीं रहता और वह बन जाता है माला माल दोस्तों जो इस अशार पूर्णीमा पर ये खास उपाय करेगा तो उसके भाग्य के द्वार खोलेंगे बरसों की निर्धनता दूर हो जाएगी भगवान विश्नु और मा लक्ष्मी आपके उपर असीम कृपा बरसाएंगी धन धान्य सुक समरिद्धी से आपकी जोली भर देंगे दोस्तों तुलसी तो सब लगाते हैं तो दोस्तों ये आपके परिवार के लिए बहुत ही लापकारी है तुलसी के पौधे में देवी लक्ष्मी का निवास माना जाता है और नियमित रूप से तुलसी के पौधे की पूजा करने से काफी लाब मिलता है दोस्तों वेद पुरानों में विस्तार पूर्वक बताया गया है लेकिन इसी के साथ में क्या आप ये बात जानते हैं कि तुलसी के नीचे ये चीज बांधने पर मिलता है आशिरवाद और आपको वह सारी खुशिया मिल जाती है जिसके आप हकदार है लेकिन दोस्तों तुलसी के नीचे ये चीज बांधना भी है जरूरी दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपसे एक विनती है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि हर प्रकार की आध्यात्मिक जानकारी हमेशा आपको प्राप्थ होती रहे और मा तुलसी के लिए भी एक लायक तो बनता है जै मा तुलसी जै महलक्ष्मी दोस्तों हिंदु धर्म में तुलसी मा को देवी के समान माना जाता है पूजनियम माना जाता है भगवान विश्णू की पत्नी विरिंदा मानकर देव प्रबोधिनी एकादशी के दिन तुलसी और शाली ग्राम का विवाह करवाने के लिए भी हमारे यहां परमपरा चलती है शास्त्रों के अनुसार जीज भी घरों में तुलसी का पौधा हरा भरा रहता है खिला रहता है उस धर में सुख, शान्ती और सम्रिद्धी निवास करती है भगवान विश्णू की पूजा और प्रसाद में भी तुलसी पत्ता होना सबसे जरूरी माना जाता है क्योंकि इनके बिना पूजा अपुन मानी जाती है इसी कारण से सभी हिंदू परिवारों में तुलसी का पौधा जरूर होता है यदि दोस्तों आपके घर में भी तुलसी है तो सुख, शान्ती और सम्रिद्धी के लिए तुलसी मा को लाल चुन्री अवश्य से चड़ानी चाहिए अक्सर लोग जाने अंजाने में कई बार ऐसी गलतियां कर देते हैं वह लोग तुलसी का पौधा तो लगा देते हैं लिकिन माता रानी को चुन्री नहीं चड़ाते हैं जिसके कारण वर्ष उन्हें अच्छे फलों की प्राप्ती नहीं हो पाती है हमेशा इस बात को ध्यान रखे कि माता रानी को चुन्री अवश्य से चड़ाना चाहिए तुलसी ना केवल एक पौधा है बलकि यह हमारी मा है आपको दोस्तों ये भी बता दे कि तुलसी को चुन्री उड़ा कर रखा जाता है लेकिन इस बात का विशेश ध्यान बहुत कम लोग ही रख पाते हैं वो ये भी गलतिया करते हैं कि तुलसी की चुन्री यदि काफी पुरानी हो जाती है वफट भी जाती है लेकिन पुर्णी मही या फिर अन्य किसी शुप देवस पर ही तुलसी की चुन्री लोग बदल देते हैं लेकिन आपको ना केवल त्योहारों पर चुन्री बदलनी चाहिए बलकि साफ सुत्री चुन्री मा तुलसी को हमेशा लाना चाहिए बगर चुन्री के मा अच्छी नहीं लगती वह तुलसी मा बेहद नाराज हो जाती है और आपको फलो की प्राप्ती नहीं होती है तुलसी में कई दिव्य शक्तियां विराजमान है जो तुलसी विवा कराते हैं तो उन्हें कभी भी कष्ट नहीं आते हैं और होती है उन्हें स्वर्की प्राप्ति मा बड़ी ही प्रसन हो जाती है दोस्तों यदि आपके पास में चुनरी नहीं है तो मा तुलसी को ये बारी चुनरी आपको उड़ा सकते हैं जो नॉमल्ली आप कंचकों को भी उड़ाते हैं दोस्तों लेकिन आपको बता दे की खाली पौधा कभी भी घर में न लगाएं इससे मा तुलसी बेहद नाराज होती है और आपको फलो की प्राप्ती नहीं हो पाती है दोस्तों तुलसी के पास में आप लोगों को कुछ चीजे हैं जो नहीं रखनी है तुलसी मा हो जाती है क्रोधित जैसे मैंने आपको पहले भी बताया है कि जहां तुलसी का पौधा होता है वहाँ पर आपको अपने मुख से करवे बोल नहीं बोलने चाहिए इसके आसपास जूते, चपल, जारू पोछा रखना भी बहुत पाप माना जाता है तुलसी के आसपास थूकना भी घोर अनर्थ पाप माना जाता है पौधे में शिवलिंग और गनेश जी की प्रतिमा बिल्कुल नहीं रखनी चाहिए तुलसी में कोई अन्य पौधा नहीं लगाना चाहिए तुलसी का पौधा जहां पर भी हो, वहां पर सदयव साफ सफाई होना अनिवार्य होती है तुलसी के पास कपड़े नहीं सुखाना चाहिए तुलसी का पत्ता नाखुन से नहीं तोड़ना चाहिए मता क्रोधित हो जाती हैं, तुलसी के पत्ते सुखकर गिर जाते हैं उन्हें कुले में नहीं डालना चाहिए, पानी में भी या फिर मिट्टी में उसे दबा देना चाहिए तुलसी का पत्र रविवार को नहीं तोड़ना चाहिए और नहीं रविवार की पूजा करनी चाहिए दोस्तों तुलसी में सुबह शाम पूजा करना चाहिए और शाम के वक्त दीपक जला देना चाहिए दोस्तों कुछ विशेश सावधानिया है जो आपको तुलसी को जल देते समय रखनी चाहिए भूल करके भी तुलसी में ऐसा जल कभी मत चड़ाना पूरा घर बरबाद हो जाता है आईए जानते हैं कि तुलसी में कौन सा जल डालना चाहिए और कौन सा नहीं साथ ही ये भी जानेगे कि घर में कौन सी तुलसी नहीं लगानी चाहिए और कौन सी लगाना बहुत शुब माना जाता है दोस्तों आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके एक बेल आइकॉन को प्रेस जरूर करिएगा और सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में लिख दे जेमा तुलसी दोस्तों शास्त्रों के अनुसार तुलसी में गंदा पानी बिलकुल नहीं डालना चाहिए पानी कोई भी हो साफ होना चाहिए अक्सर लोग बातरूम से पानी भर कर तुलसी में डाल देते हैं तथा गंदे हाथों से पानी डाल देते हैं या तो आप नहाले या अच्छी तरह से हाथ धोले दोस्तों कभी भी पानी डाले जो भी दोस्तों गंदे आचरंग से पानी डालने से घोरपाप लग जाता है बातरूम का पानी तुलसी के पौधे में गलती से भी नहीं डालना चाहिए जीस बरतन से आप पानी लगा रहे हैं उस बरतन को साफ अवश्य कर ले वह बरतन जूठा ना हो गंदे बरतन में जल भरके तुलसी में नहीं डाला जाता है इससे तुलसी माता क्रोधित हो सकती है साथ ही साथ आपकी तुलसी भी सूख सकती है जो पानी आप पीते हैं वही पानी आपको तुलसी में डालना चाहिए लेकिन इस बात का विशेश ध्यान रखें तुलसी के अंदर साधा जलना डाले इस जल में फूल वगरह या फिर आप थोड़ा सा गंगाजल अवश्यद डाल दे इसे पानी की गुनवत्ता कहीं अधिक गुना बढ़ जाती है और दैवियर शक्तियों का संचार होने लग जाता है हफ्ते में एक बार जब आप तुलसी में पानी डाले तो पानी के अंदर थोड़ा सा गाई का शुध दूध अवश्यद डाल दे इससे आपकी तुलसी हरी भरी हो जाएगी और तुलसी में दूध डालने से भी बहुत ही इससे शुब माना गया है इससे आपके सभी बिगड़े कार्य बनने लगेंगे तुलसी में गाई का दूध पानी में मिला कर डालने से घर में खुशिया आती है तुलसी हरी भरी हो जाती है मासिक धर्म में आपको तुलसी के अंदर पानी नहीं डालना चाहिए वैसे समय में आप किसी और से पानी डलवा सकते हैं लेकिन आप न डाले ऐसा करने पर तुलसी सूख सकती है दोस्तों शास्त्रों के अनुसार जब आप अपने घर में तुलसी लगाए तो गंदी तुलसी ना लगाए सडी गंदी मिट्टी नहीं होनी चाहिए काली मिट्टी नहीं होनी चाहिए एकदम साफ होनी चाहिए तुलसी की मिट्टी से कंकर पत्थर हटा देना चाहिए तुलसी की मिट्टी में कचरा नहीं होना चाहिए इससे आपको पाप लग सकता है तुलसी की मिट्टी साफ करते रहिए तुलसी के अंदर शाली ग्राम की प्रतिमाही रखनी चाहिए शिव जी की मूर्ती, गनेश जी की मूर्ती या फिर किसी भी देवी देवता की मूर्ती तुलसी के अंदर नहीं लगना चाहिए और दोस्तों यही वह कारण है जीस वजह से शिव जी की जब पूजा होती है सावनों में तो बेलपत्र तो चड़ाया जाता है लेकिन तुलसी बिलकुल नहीं चड़ाया जाती है दोस्तों बता दे इससे आपको घोर पाप लग सकता है इसलिए तुलसी में आप केवल शालिग्राम की प्रतिमा रखना सर्वश्रेष्ट उच्चतम मंगलकारी माना गया है इससे महलक्ष्मी भी खीची चली आती है इससे आपका ब्रहस्पती ग्रह भी काफी मजबूत स्थिती में आ जाता है दोस्तों कौन सी तुलसी घर में नहीं लगाना चाहिए आईए जानते हैं एक तो वह तुलसी जो सूख गई हो घर में जल्द से जल्द या तो किसी मिटी में दबा देना चाहिए या फिर बहते हुए पानी में विसरजित कर देना चाहिए इसके साथ ही साथ सुखी तुलसी घर में रख कर और इसे हवन में इस्तेमाल करना बहुत ही शुब माना गया है आप इसे मृत व्यक्ती की चिता में भी तुलसी की लकडी में भी डाल सकते हैं दोस्तों इस व्यक्ती को नरक नहीं जाना पड़ता है तुलसी पाँच प्रकार की होती है रामा तुलसी, श्यामा तुलसी, विश्नूप तुलसी, नीली तुलसी और बंध तुलसी लेकिन शास्त्रों के अनुसार हमारा घर में केवल रामा तुलसी और श्यामा तुलसी ही लगाई जाती है इसे बहुत ही शुब मंगल कारी माना जाता है राम तुलसी और श्याम तुलसी के अलावा और किसी भी प्रकार की तुलसी घर में रखना उच्चित नहीं माना जाता है यदि हम अपने घर की बात करें तो हमारे घर में श्याम तुलसी और राम तुलसी ही लगी हुई है संतकाल स्वर्ग लोग की प्राप्ती होती है। इसके सभी बिगड़े कार्य धीरे धीरे बनने लग जाते हैं। धान, दौलत, रुद्बा, पैसा, सुख और सम्रिद्धी सब प्राप्त हो जाता है। लेकिन सच्चे दिल से ही तुलसी माता और शालिग्राम का विवाह कराना चाहिए। संपूर्ण सामगरी के साथ विवाह कराना अती उत्तम माना जाता है। सूखी तुलसी की माला बना कर यदि बच्चों को पहनाई जाए, इसे काम्याबी मिलती है और दोस्तों आप भी उन्नती की और अग्रसर हो जाते हैं। बच्चों को काम्याबी मिलती है। नजर दोश और कई बीमारिय चूती भी नहीं है। इससे भगवान विश्नु का आशिरवाद सदैव आपके उपर परिवार के उपर बना रहता है। तुलसी माता का आशिरवाद बना रहता है। सभी बिगड़े कार्य पूरे हो जाते हैं। लेकिन याद रहे तुलसी की म जब आप अपने गले में पहने तो अपने मन में गंदे आचरन ना रखें। जूट ना बोले मास मदिरा का त्याक कर दें। इन बातों का जरूर ध्यान रखना चाहिए। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइ मिले मिले। दोस्तों मिलते हैं आगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार जैमा लक्ष्मी।